सिरी गुलाम अली सर हमारे जो सिड़क के हानवल मिनिस्टर्स है जमू कश्मीर में नाशनल हाइवे, फोर लेन सिक्स लेन, टनल्स जमू और कश्मीर में दूरी कम हो रही है हमारे पास अलफाज कम है अप्रिशेशन के एक छोटा सा बात है कि कश्मीर और जमू के बीच में एक खिता है उसको खिता चनाब बोलते है दर्याई चनाब उसके आसपास क्या है कि जो एक्सिडेंट क्रेश बेरियर होते है तो क्या है चेर्मेंट सर कि वो जितना मरजी बड़ा ट्रक है एक बर वो स्किप हो गया रोड से तो वो अब हाइडरो की बजा से लेख है तो वो बापस नडेड़ वर्डी नव ट्रक मिलता है तो मैं हनुबर मनिस्टर साब से ये कहूंगा कि डोडा से किष्टवाड और उदुमपूर से जो नाशल आईवे है स्रीनगर की तलब बनहाल की तरफ इसमें एक्सिडेंट ट्रैश बेरियर अगर हों तुम हमारे जो हाथसे हैं वो थोड़े कम किये जा सकते हैं कुन डेबर मिनिस्टर इस चैर्मन महोद है इसमें ये बहुत ही कथिन आईसी के गए जहां पहाड़ियों से रास्ता जाता है और जम्मू से स्रीनगर के बीच में अठारा टनेल बना वे हैं उसमें से चवदा टनेल पूरी हुई है और सही में मुझे खुशी होती है कि कश्मीर से कंद्याकवरी हम पहले बाशन में बोलते थे अभी जैसे आप कली में हिमाचल प्रदिश में था मनाली में तो मनाली से हम जब रोतांग पास जाते हैं तो वहां जाने के लिए हमको साड़े तिन गंटे अलगते थे अब अटल तनेल बन गई आठ मिनिट में आते हैं और उसके बाहर आने के बाद हम लद्दाक लिया तक पास टनेल बना रहे हैं और मैं आपसे भी अनुरत करोंगा में लोकसभा के स्पीश्ट के आने वाले थे हमारी कमिटी को आप राज्यसभा को भी आमंत्रित करता हूं हमने कारगील में एक आशिया की सबसे बड़ी टनेल बना रहे हैं जो माइनेस एट डिगरी में काम हो रहा है और उस टनेल में एस्टिमेट कॉस से पाच हजार करोर बचा गया है और करिब सतर परसें काम पुरा हुआ है स्केट ऑप आर्थ है और आशिया का सबसे बड़ा 11 किलोमेटर का यह है तो मैं निश्चित रूप से कहूंगा कि उससे हम लोग जेडमोर टनेल बन गई है वहाँ से स्रीनगर आते हैं स्रीनगर के बाद जम्मू आते समय कट्रा एक्सप्रेस आवे लगता है दिल्ली के लिए तो कट्रा दिल्ली छे गंटे में अमरुसर चार गंटे में और दिल्ली से दिल्ली मुंबे हाईवे से सूरत तक और सूरत से अमदाबाद इसमें कश्मिर में बहुत बड़े परमान पर काम हो रहे हैं और यह जो बात इन्होंने कही है यह भी सच है कि एक्सिदेंट बहुत होते हैं क्रैश बेरियर पहले लोहे के लगते थे मुझे बताते हैं मैंने इसी सभागरों में जवाब दिया था कि अब बांबू के क्रैश किसानों को काम मिलेगा तीसरी बात जो आपने कही है वो बिल्कुल सही है कि जहां ट्रक बिल्कुल नीचे चले जाते तो एक नहीं टेकनोलोजी आई है कि कॉंक्रीट में ऐसे प्लास्टिक के गोल होते हैं उसके ओपर वो ट्रक कितने भी स्पिट रह तो एकदम पीछे आत है नीचे नहीं जाता है तो जहां है इसके कॉस्ट प्रोड़ी जादा होती है उसको वेरिफाय करके वो इस प्रकार के कटनाई को जगह पर उत्तराकरण हिमाचल कशमीर अरुनाचल जो पाड़ीय प्रदेश है परवतिय प्रदेश है उसमें जो गाड़ीय नीचे जा रही है उसमें इस प्रकार का कुछ जगह हमने प्रयोक किया है यह भी आपने बतायवी स्पार्ट पर करके हम कोशिश करेंगे कि इसमें किस प्रकार से अक्सिडेंट कम हो और जान में चाहिए